हाई गुड मारिंग फ्रेंड्स वेलकम बेक टो और चैनल कोडिंग एक्सपर्ट माइसल महेश कुमार कुमाउथ और आज के वीडियो में अपन सिखेंगे कि Apple ID कैसे क्रियेट की जाती है और इसका कहा कहा पर अपन यूज कर सकते हैं तो दोस्तो एप स्टोर से कोई भी एप इंस्टोल करने के लिए आपको Apple ID की रिक्वार्मेंट होती है तो आज अपन देखेंगे कि Apple ID कैसे क्रियेट की जाती है और इससे app store पे कैसे login किया जाता है तो दोस्तों Apple ID create करने के लिए जो website होती है वो developer.apple.com होती है तो दोस्तों जो Apple ID है वो आपके Apple developer program में enroll करने के काम में आती है साथ ही साथ इस Apple ID की help से ही आप क्या कर सकते हो अपनी applications बगेरा publish कर सकते हो तो जब दोस्तों स्टार करते हैं कि Apple ID के से create किया जाती है तो दोस्तों आप open कर लिजिए developer.apple.com website और उस पे आप account पे click कर दीजिए तो जब आप account पे click करोगे तो आपके पास में sign in page खुलेगा sign in to Apple developer तो आपके पास में पहले से Apple ID है तो आप login कर सकते हो तो दोस्तों हमारे पास में Apple ID नहीं है तो आपन कौन सा option select करेंगे create yours now तो हम यह आप select कर देते हैं और click करने पे हमारे पास में option आया है sign up page आ गया है यह Apple ID create करने के लिए जहापके आपको first name डालना है कि आप last name एंटर कर दीजिए then country select कर दीजिए आप drop down में search भी कर सकते हो अपनी country date of worth फिल कर दीजिए यह ddmmyyy की format हो यह होगा मतलब पहले day आएगा फिर मनत आएगा उसके बाद में year आएगा then उसके बाद में आपको Apple ID जो भी आपको create करनी है वो यहाँ पे एंटर करनी है this will be your new Apple ID तो दोस्तों यह फिल्ड है आपका Apple ID का तो आप अपनी Apple ID का जो format रहेगा वो क्या रहेगा name at the rate example.com से क्या मतलब है जैसे मेरी mail ID kkmahish at the rate gmail.com तो यह हो गया name kkmahish और at the rate और जो भी आपका domain है हो सकता है किसी की info.com company हो या कुछ और भी domain उसके पास में हो तो domain वाली email ID को भी ऐज़े Apple ID बना सकता है तो अभी अपन जो बना रहे है Apple ID उसको लिख देते हैं यहाँ पे info.codingexpert at the rate gmail.com तो यहाँ पे name क्या हो गया info.codingexpert at the rate gmail.com क्या हो गया domain हो गया ठीक है तो यह मेरी Apple ID बन गई और दोस्तों यहाँ पे आप क्या कर सकते हो अपनी Apple ID का password set कर सकते हो जैसे Gmail का करते हैं वैसे आप यहाँ पे password set कर दीजिए strong तो दोस्तों यहाँ पे password का format क्या रहेगा 8 character minimums होने चाहिए और 8 से ज़्यादा characters भी आप ले सकते हो साथ इसाथ एक upper case character होना चाहिए एक lowercase character होना चाहिए और at least one number आपके password में आना चाहिए मतलब आपका password strong होना चाहिए तो मैं यहाँ पे अपना password set कर देता हूँ कर दीजिए यहाँ पे आप अपने mobile number set कर सकते हो तो दोस्तों यह लिस्ट है alphabetical order के अंदर है तो आप इंडिया के coding AI पे आजाई है और इंडिया सेलेक्ट कर दीजिए दोस्तों उसके बाद में आप अपने mobile number रेंटर कर दीजिए आप phone call के तुरू verify करना चाते हो अपने number या message के तुरू करने चाते हो तो मैं text message कर देता हूँ तो दोस्तों अगर आपको announcement नीच चाहिए कर सकते हो और यहाँ पे जो capture है वो enter कर दीजिए आप कि देन continue पर क्लिक कर दीजिए कि capture रोंग हो गया है कि दोबारा एंटर करके submit कर देता हूँ कि तो दोस्तों यहाँ पे जो मैंने email id डाली थी उस पर एक verification code गया है वो मुझे यहाँ पे एंटर करना है तो जो भी आप एपलाइड डालते हो उस पर आप जाकी चेक कर लिए एक verification code आता है तो वह यहाँ पर आपको enter करना है email को verify करने के लिए तो मैं यहाँ पे अपना code एंटर कर देता हूँ तब copy paste करके भी डाल सकते हूँ यहाँ से तो मैंने यहाँ पर जो भी code आया था मेरे पास में वह मैंने copy paste कर दिया है और उसके बाद में आप क्या कीजिए continue पर क्लिक कर दीजिए अब दोस्तों mobile number verify करने के लिए एक और इंटोने code बेजा है mobile number पे तो वो भी आपको यहाँ पर एंटर करना है mobile number verify करने के लिए तो दोस्तों मैं अपने mobile number से verification code एंटर कर देता हूँ देन continue कर दीजिए तो दोस्तों अगर आप ब्राउजर पे यूजर नेम और पास्वर्ट सेव कर माना चाहते होगा आप सेव कर दीजिए नहीं तो नेवर पे क्लिक कर दीजिए तो दोस्तों यहाँ पे license agreement आ चुका है Apple developer agreement तो यह license आप देख लीजिए one by one इसकी details वगर आप read कर सकते हो यहां से दोस्तों आप इस check box को check करके confirm कर सकते हो कि हाँ मैं इस agreement को accept करता हूँ तो यह license agreement आप accept कर दीजिए देन यहाँ पे submit पे क्लिक कर दीजिए दोस्तों अगर आप नहीं चाहते हो कि आपके पास में कोई ऐसे मतलब promotional जो message है emails वगरा है वो Apple के आए कोई events होता है news होती है कुछे नया यह लोग release करते हैं तो उसके notifications send करते रहते हैं email आती रहती है तो आप इसको uncheck भी कर सकते हो ठीक है मैं आप इसको check दी चाहँड़ देता हूँ और submit पे क्लिक कर देता हूँ तो दोस्तों यहां पे मेरी जो Apple ID है वो create हो चुकी है और अगर आपको enroll करना है Apple developer program तो यहां से आप क्या कर सकते हो enroll कर सकते है Apple developer program के लिए तो दोस्तों Apple ID का जो काम था create करने का वो हो चुका है अब आप इस Apple ID और password का use करके app store पे login हो सकते हो और वहां से किसी भी application को install कर सकते हो Apple developer program के लिए आपको enroll करना है तो enroll today यहां पे click कर दीजिए उसके बाद में क्या होगा यह आपको लेके जाएगा Apple की जो developer application है उसके ऊपर तो आपको यह download करने के लिए पोल रहा है कि enroll करने के लिए आप जो एपल की developer app है उसको install कीजिए देन उस पर आप enroll कर सकते हो अब website पर आप enroll नहीं कर सकते हैं इसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा Apple developer app है वो install करने पड़ेगी तो दोस्तो यह complete process था Apple ID create करने का इस Apple ID को आप iCloud पे भी login करके जो storage वगरा है वो use कर सकते हो तो दोस्तो मिलते हैं next video के अंदर उसमें आपन सीखेंगे कि कैसे Apple developer program में enroll कर सकते हैं तो दोस्तो अगर आप iOS application development सीखना चाते हो तो चैनल को subscribe कीजिए वीडियो को लाइक कीजिए मिलते हैं next video में thank you bye bye have a good day